जानी मानी अपने त्री कंगना रणोंत इन्दनों काफी चर्चा में हैं। हाली में उनको बीजेपी ने मंडी लोगसभा सीटसे टेकट दिया है। ये टेकट मिलने के बाद सोचल मीडिया पर उनको लेका टिपनियों की बाड आ गई। इन टिपणियों में कंगना के खलाब भद्धे बयान भी दिखे। अचानक इस पूरे विवाद में कॉंग्रेस की सोशल मीडिया हैड सुप्रिया श्रीनेत का नाम भी सामने आ जाता है। तो कॉंग्रेस नेता सुप्रिया की सफाहिस सामने आई। उन्होंने का कि उनके फेस्बुक और इंस्टा के अकाउंट पर कई लोगों का एकसेस है। इन में से किसी व्यक्ति ने ही बेहत ग्रणित और आपत्ती जनक पोस्ट किया था। भद्धी और भोंदी टिपडी कर गी नहीं सकती हूँ, मैं इसकी घोर विरोधी हूँ। फिर मैंने जानना चाहा कि आखर ये कैसे हुआ। तब पता चला कि ट्विटर पर मेरा नाम का दुरुपियोग करके एक पैरोडी अकाउंट चलाया जा रहा है। सुप्रिया पैरोडी के नाम से वहीं पर ये अब्जेक्शनबल पोस्ट हो और वहीं से किसी ने कॉपी पेस्ट करके मेरे फेस्बुक और इंस्टापेट डाला। मैं ये पूरी तरह से जानने में जुटी हूं कि जिन लोगों के पास अक्सेस था उनमें से किसने ये घ्रनत काम किया। साथ ही मैंने इस पैरडी अकाउंट को भी ट्विटर को रिपोर्ट किया क्योंकि ये पहली बार नहीं हुआ है। वहां से अनर्गल टिपडियां भ्रहमित बाते कही जाती हैं। मैंने सर्व प्रथम इसको ट्विटर को रिपोर्ट किया और इस अकाउंट को भी मैं बंद कराऊंगी जैसे मैंने बाकियों को बंद कराया है। लेकिन मैं यहां पर बिलकुल बोलना चाहती हूं कि मैं किसी भी सूरत में सार्विजनिक जीवन में भद्दी, बोंडी, व्यक्तिकर टिपडियों के खिलाफ हूं ना मैंने ऐसा कभी किया है और ना मैं कर सकती हूं। विचारधारा की लड़ाई पुर्जोर तरीके से, पूरी इमानदारी से और पूरी मजबूती से लड़ने में। मेरा यकीन है महिलाओं के खिलाफ मैं आपत्ती जनक शब्दों का प्रयोग ही नहीं कर सकती हूं। अब इस मामले में बहुत से लोग सवाल कर रहे हैं कि जो नेता एक बड़े राजनेतिक दल की सोशल मीडिया हैड है, उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया अकाउंट का एक्सेस किसी गयर जिम्मेदार हाथ में कैसे सौंद दिया। इस मामले पर राश्ट्री महला आयु का बयान भी सामने आया है। कॉंग्रेस के जो भी नेता हैं, चाहे वो अहीर है या ये हैं, श्रिनाते जी, इनके अगेंस्ट कुछ स्टेप लेंगी, लेकिन आभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ, इनफेक्ट उन्होंने डिनाय किया है, लेकिन मेरा ये कहना है कि जो खुद सोशल मीडिया के इंचार्ज हों, एक पार्टी की, और वो भी छोटी पार्टी नहीं है, बहुत बड़ी पार्टी की नेता हैं, और बहुत बड़ी नेता हैं, उनके अकाउंट से ऐसा कोई कैसे ट्वीट कर सकता है, और सेम ट्वीट दो नेताओं के हैंडल से कैसे जा सकता है, और दोनों ही जिनाय कर रहे है चलिए अब आपको इस मामले में बाकी पृतकरियाओं से भी रूबरू करा देते हैं। वो डिगनिटी जो हैं वो डिजर्ब करती हैं। और किसी भी महिला को अपमानित करना, उसके, I mean, you know, sexualize करना। और खासकर सबसे जादा जो मुझे दुख हुआ है, वो जो मंडी जी से छोटा काशी कहा जाता है। पूरे विश्व में छोटे काशी के नाम से प्रसिद्ध है, जहांपे रिशी पराशर से लेकर रिशी मारकंडे जी ने तपस्या की है। उसके बारे में इतनी भद्धी टिपनी, तो हम सब मंडी वासी जो हैं, वो बहुत ही कश्ट हमें हुआ है इस चीज़ को लेकर। कॉंग्रस पार्टी की मुख्यराश्च्य प्रवक्ता सुप्रिया श्रिनेत जो की उनकी आईटी सेल की हैड भी है, उन्होंने भी नारी शक्ती का किस प्रकार से अपमान किया, वो आपत्ती जनक और अभद्रपता पूर्ण पोस्ट करके, और नाकेवल कंगना रनौत का, नाकेवल नारी का, उन्होंने समूचे हिमाचल का, समूचे मंडी का, और समूचे नए भारत का भी अपमान करने का काम किया है, जिस प्रकार से उन्होंने अभद्र पोस्ट डाल कर, फिर उससे पल्ला जाडने की कोशिश की है, इस पूरे विशह पर इतने घंटे होने के ब इतनारा है, लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, पर प्रियंका वाडरा जी, आपकी पार्टी का चलन तो ऐसे लगता है कि लड़की हूँ, तो क्या कॉंगरस से बच सकती हूँ, कभी किसी लड़की का अपमान जैसे कंगना रनौत का किया गया, क्योंकि वो किसी पारिवार प्रश्ट भूमी से नहीं आती, कभी शांती धारीवाल जैसे व्यक्ति जो कहते हैं कि मर्दों का प्रदेश है बलातकार होता रहेगा और राजस्तान नंबर वन बन जाता है बलातकार में तो उसको जायज ठहराते हुए उनको टिकेट देना, कभी लाल सिंग जैसे व्यक्ति को जिसने आठ साल की बच्ची के बलातकारियों के साथ समर्थन जताने का काम किया था उसको टिकेट दे देना, कभी संदेश खाली पर जिसमें पूरा देश विचलित था कि शाह जहां शेक ने जिस प्रकार का सेक्शुल एक्स्प्राइटेशन किया, उस पर कोई कड़ा ब मान, शाह बानू से लेकर शायरा बानू तक, यूनिफर्म सिविल कोर्ड हो या कोई भी महिला सशक्तिकरण का कोई कदम हो, कॉंग्रिस पार्टी हमेशा उसके खिलाफ रही है, और आज एक और प्रमान सामने निकल कर आया है, जिस प्रकार का वक्त तवे, सुप्रिया शिन को ये ना मालूम हो, कि ये पोस्ट उनके हैंडल से गया है, इतने घंटों तक वो पोस्ट उनके हैंडल पर रहा, जब तक हमने उसके उपर शिकायत नहीं की तब तक उसने हटाया नहीं, और नकेवल ये, इंडी अलाइंस के साथ ही आईपी सिंग ने तो इसको जायस ठहरा है, ट्वीट करके, इसके अलावा कॉंग्रस के एक और नेता है गुजरात के, जिनोंने इसी प्रकार की अभद्र भाशा इस्तमाल की कंगना रनौत पर, इसके अलावा हमने देखा है कि कॉंग्रस के ही एको सिस्टम से जुड़े हुए कुछ तथाकतित नामी गिनामी करने पर ले और अपमानित करे, इस पर NCW ने भी संग्यान लिया है, पर हमारा सवाल ये है कि इन दोनों ही वक्तव्यों पर, इन दोनों ही कृत्यों पर, प्रियंका वाडरा, राहुल गांधी और खडगे जी अपनी भूमिकास पष्ट करने से कतराते क्यों है, इस पर कारवाई होनी चाहिए, सक्ट कारवाई होनी चाहिए, और हम इलेक्शन कमिशन से भी निवेदन करते हैं कि इन दोनों पर कारवाई जरूर की जाए. क्या गुजरात कॉंगरस के नेता, जिन्होंने इसी प्रकार की भाषा, कंगना रौनोच जी, मंडी, हिमाचर प्रदेश के बारे में बोली, वो भी क्या कोई गल्ती से हो गया, उसके लिए भी बहाना दिया जाएगा, जो कॉंगरस के एको सिस्टम के लोग इसको ट्वीट करके आगे बढ़ा रहे हैं, वो भी गल्ती से हो रहा है, आईपी सिंग ने, जो समाजवादी पार्टी के वरिष्ट नेता है, अकिलेश या है कि बिना उनसे पूछे, उनके ओफिशल अकाउंट से, और क्यूंकि वो खुद दावा करती है, कि मैं हर पोस्ट को अपने आप से देखकर उसे बना कर भेजती हूं और करती हूं ऑनलाइन, तो क्या उन्होंने ये पोस्ट देखा नहीं, या ये होने के बाद, जब घंट तक वो पोस्ट रहा, नोटिफिकेशन आते रहे, लाइक बढ़ते रहे, वहाँ पर कमेंट्स आते रहे, तो क्या सुप्रिया शिनेत ने देखा नहीं, क्या कॉंग्रस का ITCEL इस प्रकार से चलता है, ये बात कोई भी स्विकारने को तयार नहीं है, क्योंकि एक नहीं, सभी कॉंग्रस के नेता लगभग इसी प्रकार की जुबान बोल रहे हैं, और इसलिए ऐसा लगता है कि ये पोस्ट शायद सुप्रिया शिनेत का जरूर हो, पर ये सोच कॉंग्रस की है, और सोच कॉंग्रस की है, इसलिए प्रियंका वाडरा, मलिकरजुन खडगे जी और कोई खंडन नहीं किया है,